नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चानल फ्यूजन किक्की में और आप व्यूवर्स के डिमांड पर मैं आप पहुची हूँ हुनर हार्ट जी हाँ दोस्तों जो की लगा हुआ है अवद विहार योजना में अड्रेस की अगर मैं बात करूँ तो मेदान तो हॉस्पिटल के पास है डिटेल अड्रेस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी तो आप मेरे बिल्कुल ठीक पीछे देख सकते हैं हुनर हार्ट का यहाँ नजारा और 21 ताडिक तक रहने वाला है यह दोस्तों तो आईए चल कर देखते हैं कि क्या कुछ है अनोखा है इस हुनर हार्ट में और मेरी कुछ खास सब्सक्राइबर हैं महिलाएं जिन्होंने मुझे कमेंट करके बोला कि माम आप जाओ और हुनर हार्ट कवर करो तो यह वीडियो खास कर आपके लिए भी है पहले कि हुनर हार्ट के इस मेले को हम घूमे देखें और समझें उससे पहले ये जानना जरूरी है कि क्या सोच के साथ क्या thought process के साथ इस हुनर हार्ट को लगाया गया तो आप दिखे यहां पे माननीय प्रधान मतरी नारेंद्र मोदी जी का एक मेसेज भी है कि आधोनिक स्वरूप में जो ये भामना धीरे-धीरे विस्मृत हो गई कि हम हुनर के ऊपर जो आधारित लोग हैं उनको हम सामान दें लेकिन अगर सही बाय मायने में बात की जाए तो जैसे आपके पास मित्टी के बरतन बनाने वाले लक्री का समान पहले में आए तो इस बात का भी ध्यान रखे बिल्कुल ठीक आपको यहां पर विश्व कर्मा वाटिका देख जाएगी जिसमें आप देख सकते हैं सामने विश्व कर्मा भगमान की मूर्ती है जिन लोगों को उनके बारे में नहीं पता या कम जानकारी मैं उनको पता अंदर भी आप आएं दोस्तों और देखें जरूर विश्व कर्मा वाटिका के अंदर आपको यहां पर इस तरीके के मॉडल्स देख जाएंगे जिससे आप देख सकें कि जो हात करगा या हस्त कला का जो कार्य होता है वो किस प्रकार से होता है उसको कुछ दिखाने के कोश की गई है जैसे अगरबती निर्मान कर रही है महिलाएं या फिर चटाई निर्मान कर रही है या आप देखिए विश्व कर्मा भग्मान की मूर्ती के नीचे जो स्टेच्यू है तो उसमें यह दिखाए गया है कि मिलकर जो लोग है वो इस काम को अंजाम दे रहे हैं तो इ उसको क्रांतिकारियों ने रोका था उसका भी कुछ परद्रिश्य आपको यहां देखने मिल जाएगा उसके अलावा 1857 की जो क्रांति थी उससे जो रिलेटेड लोग थे जो जुड़े हुए लोग थे खासकर वो जो लखनव के अंदर थें उनके यहां पे भी वो आपको कुछ इस तरीके की कैनोपीज लगी है उस हिसाब से दिख जाएंगे बहुत सारे स्टॉल्स हैं दोस्तों और हर स्टॉल में कुछ खास कुछ अच्छा सामान है हर एक स्टॉल पे जाके अकवर करना तो थोड़ा मुश्किल होगा मेरी कोशिश रहेगी कि जिन स् पहले स्टॉल पे खड़े हैं जहां पर आपको दिख जाएगा तसर गीचा एंडोपियन सिल्क के उपर बिहार से आए हैं ये लोग तो पहले भया से बात करें नमस्कार भया आपको शुब नाम आपके पास क्या कुछ चीज़े रखी हैं उसके बारे में थोड़ा से यदि आप बता देते सर्व मदू बनी सिल्क में सूट से हमारे पास यह वाले क्या प्राइसेज होगी इन सब की यह 2000 के रेंज में 2000 के रेंज में तो जैसे सर अगर इसकी बात की जाए तो क्या कीमत होगी इस साड़ी की यह 6000 की है यह कोसा सिल्क मतेरियल है जी उसके अलावा आपके पास सूट पीसेज भी है पीछे कुछ तसर सिल्क में है हमारे पास पीछे सूट भी है जो यलो बाला लगा हुआ हुआ है उसकी क्या प्राइस होगी पीछे कॉर्णर में अगर आप उस तरफ नजर डाले तो आपको देख रहा होगा कि वहां पे जो वुड़न फरनीचर है उसके भी बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं तो हुनर हाट के अंदर स्टॉल्स काफी सारे हैं चीजे काफी सारी हैं और कॉल्टी वाइस भी जब मैं अपनी नजरों से देख रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि बाकी मेलों के मुकाबले यहां पर अच्छी चीजे मिल रही हैं तो आए चलिए और एक्स्प्लोर करें तो थोड़ी बात करें नमस्कार मैम आपको शुब नाम तुलिका शर्मा तुलिका जी पताईए कि आपके स्टॉल पर क्या लग रहा होता है जी अम बताईए आपके पास क्या कुछ कलेक्शन है कि मैं फैशन डिजाइनर हूं और मैं हैंडी क्राफ्ट इंडियन है अथनिक हैंडिक्राफ्ट में ही काम करती हूं जितना भी इंडिया में किसी भी तरह की इंब्रॉडरी से कोई भी फाब्रिक्स हैं उन सबको mix and match करके fusion क्रेट करना वकॉज हरे को आज एक इंडियन जो एथनिक एंशियंट वे से चलता आ रहा था उसको वैसे ही पहनना पसंद नहीं है और उसमें उनको कुछ डिफरेंट चाहिए कुछ उनको इंडियन इंडो वेस्टन करना है mix and match करना है fusion करना है so many things और व अधिये पास जैसे मुझे कुछ चीजे देख रही है तो यह जो सेट है आगे क्या है और क्या प्राइस वगईरघा थोड़ा बताएंगी मैं इसे उम्राव कुर्ता के लिप्रीमेंट है, इसे उम्राव ड्रेस, ये 32 कली के साथ उम्राव कुर्ता बना हुआ है, और इसके साथ शरारा बना है, जो एक इसको एक complete ethnic मुगलाई लुक देता है, और उसके साथ ये एक लेहंगे का लुक भी देता है, जब आप वेयर करते हैं और कमफर्ट उसको पूरा देता है, फैब्रिक क्या है तो लिका जी, इसके अंदर एक बहुत ही वॉयल, बहुत ही फाइन वॉयल कॉटन यूज किया गया है, जो कि all weather good फैब्रिक होता है, skin friendly होता है, और summer और winter और semi seasons जितने भी आते हैं, उसमें बहुत ईजी लिए हम पहले कॉटनी प्रफर करते हैं, और outfit का price क्या है? आउटफिट के हमारे जो prices स्टार्ट हो जाते हैं, वो बहुत ही minimum से स्टार्ट होते हैं, मैं सिंगल बोलू, अगर आप सिंगल ड्रेस, designer dress पहना चाहते हैं, तो 1500 से हमारे dresses स्टार्ट हो जाते हैं, बहुत nominal range है, कोई भी ले सकता हैं, तो तुलिका जी के स्टार्ट पे दोस्तों आपको देख जाएगा कि काफी सारी इनके पास जो एंडो वेस्टन ब्रसेस हैं, फ्यूजन ब्रसेस हैं, एथनिक हैं, फिर आपको कुछ मोजरी और जुती यहां पे देख जाएंगी, उसके बाद उधर कुछ फुलकारी क भी वोक मुझे देख रहा है, तो हुनर हाट के अंदर इनके स्टॉल पे अच्छे कलेक्शन के लिए जरूर आएं, अब मैं खड़ी हो स्टॉल नंबर 24 पे जहां पे मुझे जूट के सारे प्रॉड़क्ट देख रहे हैं, तो थोड़ा भाया से बात कर ले, हलो भाया, जी पहले थोड़ा बात कर ले भाया, आपको शुब नाम, महेश कुमार राजन, तो महेश जी के बताइए कि आपने अपने स्टॉल पे क्या कुछ चीज़े रखी हैं, मैं कुड़ती है, स्मोल साइज से लेके डबल एक्सल तक, हैंड़ वर के डुबट्टे हैं, चंदेरी पे पे हैं, कोटन पे हैं, और शिफोन पे हैं, यह पलाजो है, आज कल जो ट्रेड चल रहे हैं, इनका गेर वाला भी है, इस से ज़्यादा घेर भी है, वह आएगा माल भी, वह गरार है शिरारे में, जो आपने बहुते हैं, और इस प्लाजो की क्या प्राइस होगा, यहां कम का प्रोग्राम होने का रहे हैं, तो 650 तक में देते हैं, और आपके पास काफी खुबसरों दुपट्टे दिख रहे हैं, यह क्या फैब्रिक है, और क्या काम है, यह चंदेरी सिल्ख पे डबटा है, हैंड वर्क है, इसमें हमने 6 कलर का कॉम्बिनेशन किया है, मल्टी कलर ज चाहिए, जा चलो रानी कलर का सूट है, तो डबटा इसमें मैचिंग हो गया, अब गरीन रेड नहीं होते कई बारी, तो यह से कॉम्मेनेशन क्या होता है, कि आप किसी भी ड्रेस के साथ मैचिंग होता है, तो आपने मतेरियल चंदेरी बताया, कीमत भी बता दीजे, इसके तो आज कल वो दोबारा ट्रेड वापस आ गया, तो ऐसे डबटे और ये एक आपने शायद अंग्रेज मूवी देखी होगी पुझाबी है, वो 1947 से स्टार्ट की हुई है, उसमें जितने भी आप डबटे देखोगे, सिरफ यही डबटे देखोगे, ये क्या वर्थ है, के साथ आप पैर कर सकते हैं, तो आपके पास ये सारी कलर्फुल दुपट्टे आपको मिलेंगी, जो कंचन वाला बता रहे भाया, इसकी क्या कीमत हो, ये 850 का रखा वर मेमरेल, तो आप जो है स्टॉल नमबर 21 पे आ सकते हैं, और कलर्फुल दुपट्टों की शॉपिंग यहां से कर सकते हैं, इस तरीके के स्टॉल्स के अलावा यहां पे आपको जो है रग्स है, कालीन है, बेड़ साइड रग्स हैं, ऐसी चीजों के भी स्टॉल्स आपको काफी सारे दिख जाएंगे दोस्तों, और कुछ तो खास स्टॉल्स भी हैं, जिस पे आपको कालीन ही मि रहा है क्योंकि विंटर्स है हर को यूज करता है अपने घर में बचाने के पॉपस है तो वो भी आपको यहां पर बढ़िया मिल जाएगा जैसा कि मैं आपको बताया की फर्नीचर्स के भी और जो डेकॉर पीसेज होते हैं तो वुड़न डेकॉर पीसेज उसकी भी बहुत अच्छी कलेक्शन आपको यहां पर देख जाएगी अब जिस टॉल पर हम खड़े हैं उसका नाम है आट मैटल वेर महोबा उत्रप्रदेश तो पहले भया सुन का नाम जाले नमस्कार भया आपका शुब ना मेरा नाम संतोस सोनी के दुटाल है मेरे दीदी के नाम है बेबी सोनी के नाम ते कम उनके प्रामके आश्यजीजी बताइए कि आपके स्टॉल पर क्या कुछ सामान है और क्या चीज़ें आपने रख किये यहां तो मोरति गोरे भी ऑजी पहले हैं यहां जितना डेकॉरेशन लग रहा है इसकी क्या प्राइस होगी इसकी प्राइस थ्री साउचन है दूसरे के ट्वेटी टुएंडेड है क्या मैटीरियल है ब्लेक मेटल में होता है तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि इनकी स्टॉल पर आपको बहुत सुंदर डेकॉरेटिव आइटम्स मिल जाएंगे कुछ यहाँ पे आपको जो candle या दीपक holders होते हैं वो है brass के उपर भगमान के जो statues है वो भी मिल जाएंगे तो जैसे अगर मैं पूछूँ कि भया यह दुर्गे माता काफी भाड़ी है क्यो brass material है इसकी क्या price होगी तो आप देखिए दोस्तों कि आपको कितना सुन्दर statue यहाँ पे मिल जाएगा brass material के उपर goddess दुर्गा का यह 3500 रुपए का है और वजन अच्छा खासा है मैं आपको बता दू तो उससे पता चलता है कि material जो है वो अच्छी quality का use है यहाँ पे तो इनके stall पे भी आप सुन्दर सजावती समानों के लिए आ सकते हैं इमिटेशन जूल नमबर है 45 और stall का नाम है imitation jewelry जो की डेली से हैं तो पहले भाया से बात कर लेते हैं नमस्कार भाया आपको शुब नाम रॉबिन जी आपके पास क्या कुछ jewelry अवैलिबल है और उनके बारे में कुछ बताईए imitation jewelry जैसा आप यहाँ पर लिखा हुआ है जिसमें अलग अलग तरीके के jewelry है जिसमें oxidized में है, german silver में है, कुछ pearls में है, बीड्स में बनाए हुआ है आइटम्स है, वो आप यहाँ देख सकते हैं, तो आप देखिए कि इनके पास में काफी और खुब सुरत neck pieces वगरा भी available है, तो थोड़ी prices की भी बात कर ले, जैसे अगर यह इसका में पूछ हो तो इसकी क्या price होगी, जैसे यह 350 रुपी का एक item है, हमारे पास 50 रुपे से की भी आइटम मिलेगी, तीस रुपे की भी आइटम मिलेगी, और ज्यादर ज्यादर दो हजार रुपे तक के भी necklaces जो है, वो मिलेंगे आपको, तो आप देख सकते हैं कि इनके store पे बहुत खुब सुरत आपको friends जुमकास देख जाएंगी, इनकी क्या price है भया, यह 300 friends की कितना खुब सुरत earrings है, जॉमन सिल्वर के ऊपर है, 500-600 के आसपास इसकी कीमते हैं, girls के लिए बहुत सुन्दर collection है, इनके पास jewelry का wedding आने वाले हैं, तो आप उस हिसाब से भी देख सकते हैं, एक बहुत यूनीक चीज़ मुझे देख रही है भया, इसका क्या price है? इसे हसली कहा जाता है, इसमें set आता है, दो पैरों के हैं, इसमें दो हातों के हैं और ये घले का है, तो ये जो set है, ये 600 रुपे का set है, ये वजन के साब से आता है, इसमें थोड़ा ये hollow pipe में है, इसमें भारी भी हैं, जो pieces हैं, ये अलग range में आएगा, लेकिन ये बहुत लोग traditional आइटम हैं, traditional jewelries हैं ये, हाँ, अभी भी tribal सनौल इसको अभी carry करते हैं, जी जी बहुत से लोग हैं, हमारे गुजरात के, हमारे यूपी के जो महिलाएं हैं, वो चांदी के अंदर पहनती हैं, इसे चार, पांच किलो, दस किलो पहना जाता था, tradition में थोड़ा सा कम आ आइटम हमारे पास रख्यों हैं यहां पर, तो चार सो रुपे से लेकर हजार तक के आइटम आप उस सेट यहां पर मिल जाएंगे, और काफी यूनीक आइटम है, अगर आप चाहते हैं कुछ डिफरेंट वेर करना, तो आप इनके स्टॉल पे आके काफी कुछ ले सकते हैं हुनर हाट के अंदर स्टॉल्स की कोई कमी नहीं है, बहुत सारे स्टॉल्स हैं और हर स्टॉल पे कुछ आटन क्राफ्ट, हैंडी क्राफ्ट, अलग-अलग लोकेशन से लोग आएं हैं, अलग-अलग स्टेट से आएं हुमें हैं, तो उनका जो आइटम है वो आपको दिख जाएगा, मैं आपको बार-बार फरनीचर की तरफ इसले इशारग करूएं दोस्तों, क्योंकि यहां पे कुछ जो डेकॉरेटिव फरनीचर होते हैं, डेकॉर्स वाले वो आपको अवैलेबल हो जाएंगी, जिनको आप एक या दो पीस अगर ले जाते हैं, तो बहुत तो जो पी सेंटर हो जैसे आप अगर आप देखें, यह एक सेंटर टेबल है, जिसके उपर आपको एक पुराना वोक काइंड आर्टिफेक्ट देख जाएगा, तो इस तरीके से भी आप चाहें, तो हुनर हाट के मदर अच्छी चीजों के खरिदारी कर सकते हैं, स्टॉल का न इस तरीके का स्टॉरेज बॉक्स आपको यहां पर देख जाएगा, जिसके उपर काफी सुन्दर कलरफूल टाइल्स हैं, जो उनका पाच किया हुआ है, और इधर भी आपको स्टॉरेज के कुछ यूनिट्स देख जाएंगे, उन पे भी रंग बरंगा टाइल्स का वोक है तो भाया, इसकी क्या प्राइस होगा, स्टॉरेज उनिट्स हैं, तो यह मतलब टाइल्स का लाइफ वगरा कैसा होता है, तो आप देखिए कि इनके स्टॉल के उपर आपको बहुत सारी चीज़े मिल जाएंगे, बहुत एक अट्राक्टिव मिरर भी आपको यहां पे देख करके बनाए गया है, स्टॉल का नंबर 47 है, और भया का बहुत सारा कलेक्शन जो है, वो थोड़ी देर के बाद भी आने वाला है, तो अगर आप कुछ डिफरेंट यूनिक पीसेज लेना चाहते हैं, तो इनके स्टॉल पे जरूर विज़िट करें, तो जिस स्टॉल नंबर 47 की हम बात करें थे, उनके ही आइटम्स आपको यहां पे देख जाएंगे, दोस्तों, अगर आपको मैं करीब से हटा के देखाओं, तो ये भी आप देखिए, कि टाइल्स के उपर बहुत सुन्दा छोटा एक संटा टेबल आपको देख जाएगा, तो कुछ अट्राक्टिव और डेकोरेटिव फर्नीचर आप लेने के लिए इनके स्टॉल पे जरूर आ सकते हैं, जूतियों की बहुत अच्छी कलेक्शन आपको यहां पे देख जाएगी, और आप देख रहे होंगे ही काफी सारे लोग जो हैं खरीदारी कर रहें, इसका भी बढ़िया कलेक्शन आपको यहां पे देख रहा होगा, उसके बाद टेराकोर्टा आर्ट का जो सामान है, हम हाली में मार्टिकला मेला गए थे, वहां पे इस तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिल रही थी, तो वो भी यहां पे है, फ्रेंट्स अवैलिबल, बिल्कुल सामने आपको जो मेरी पांडाल दिख रहा है, दोस्तों, यहां पे है इनका स्टेज, और सहिर से बात है, इस वक्त दूपहर का समय है, शाम को यहां पे कुछ अच्छे सांस्कृतिक कारिकरम होंगे, फिर क्योंकि बात हुनर की हो रही है, देसी अंधाज की हो र स्टेज बनाया गया है, बड़ा स्टेज है, और जगह भी बहुत अच्छी है, खाने पीने के स्टॉल्स को भी हम थोरी दर बात कावर करेंगे, उसके सामने मुझे देख रहा है, मेरा गाउं, मेरा देश, हुनर हार्ट, तो वहां अब अंदर चलते हैं, हुनर हार्ट के अ देखते हैं, और देखते हैं, क्या कुछ है, सबसे पहले मैं आपको दिखा दू, कि जो स्टॉल्स है, वो बिल्कुल जो उप्रियों के ठेंट देसी अंदाज में लगे हुए, बैठनी के जो ववस्त है, वो भी आपको इस तरीके के जो फूस से बनी घास फूस, या हम लो पेज़ें मिल रही हैं, बहुत सस्ती सस्ती चीज़ें, तीसर रुपे, छालुस रुपे, अमेरिकन कौन आपको देख जाएगा, फिर आपको टिककी चाट है, धेलपूरी बगरा आपको इहां देख जाएगी, पान है, फायर पान है, तीसर रुपे का, जलेभी रबरी है, पाइनापल रबरी है शाकर कम्द है और फिर आपका जो टिकी चार्ट होता है बर्गर होता है मतलब एक सैट अप जो है बिल्कुल देसी अंदाज देसी महौल के अंदर खाने पीने के जादा तर स्टॉल्स आपको इस वाले के अंदर देख जाएंगे दोस्तों हुनर हाट के अंदर खाने पीने की क्या क्या चीज़ें अवैलिबल है और क्या कुछ मिल रहा है ये बताए बिना तो मतलब मैं रही नहीं सकती तो आपको दिख जाएगा फ्लेवर्ड गुड है यहाँ पंजाबी रसोई है थोड़ा आगे अगर हम चले तो राजस्थानी पक मैडिसन का स्टोर है उसके आगे आपको स्टॉल दिख जाएगा राजस्थानी खाना का जहां पर आपको दाल बाटी चूरमा है मुंग दाल पकोडी आलू टिक्की वगरा देख रही होगी दोस्तों उसके एक आगे अगर हम देखते हैं भेल पुड़ी शुगर कैंडी सॉ ले भटूरे और फ्लेवर्ड स्वीट तो अगर आप देखे तो खानी पीने की अच्छे स्टॉल सापको यहां पर देख जाएंगे लोग ले भी रहे हैं खा रहे हैं थोड़ा आगे अगर हम देखते हैं तो फ्लेवर्ड पान है फायर पान है ऐसी स्टॉल आसकर बहुत ज देख जाएगा और थोड़ा आगे बिलकुल सामने अगर आप देखे थोड़ा समय जोमिन कर दूंगी तो वहां पे आपको देख रहा होगा कि जो फ्रूट जूसेज वगर हैं वो भी आपको मिल रहे हैं तो यह कुछ नजारा और विवस्था है हुनर हाट के अंदर खाने पीने के स्टॉल का दोस्तों तंदूरी चाए, मसाला चाए, भेल पूरी, फ्रूट जूसेज, केरला हल्वा एन कोकोनट ओल और ऐसी बिलकुल लेन सी गई हुई है जहां पे और भी चीज़ें हैं कराही की खटपट से पता चल रहा है कि उदर चाइनीज नूडल से बन रह होगा दोस्तों चाइनज डिशन आप को यहां पे देख जाएंगी डोसा है, चाओमिन है टिक की है पर आपका चार्ट है पंजाबी चीज़ें वो दही भले मिल रहरा है आपको जैसे मैं आपको बोला तो पंजाबी डिशन दही भला जैसे मदा ही बढ़ा के अपने फिर सा बहुत लंबी स्टॉल है दोस्तों बस देखते जाईए खड़ी हो स्टॉल नंबर 10 पे जिसका नाम है कॉपर बेल कच्छ गुजरात से आए हैं तो पहली बात करें नमश्कार सर आपका शुब नाम मेरा नम दाउद है तो यह बताईए कि आपके यहां से बहुत अच्छी आवाज आ रहे थी इसलिए मैं अट्राक्ट हो क्या गए तो क्या कुछ रखा आपने अपने स्टॉल पर हमारे इस क्राफ्ट का नाम कॉपर बेल हैं इसमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेट विंड चाइ पर बहुत सुन्दर इस तरीके के विंड चाइम्स वगएर आपको दिख जाएंगे तो जैसे मैं पूछो इसकी क्या प्राइस होगी भया ब्राज, कॉपर, आयम, जिक, मिक्स मट्रियल है और वर्ग पुरा हैंड मेंड है तो आप देखिए कि यह जो पीस आपको यहां पर दिख रहा होगा फ्रेंड्स यह 1500 रुपीस का है पूरा हैंड वर्ग है अवाज अगर आप सुन पाएं एक बार तो देखिए कि बहुत प जी क्या प्राइस है इस इंस्ट्रूमेंट की 5200 तो आप देखिए कि इस तरीकी का इंस्ट्रूमेंट भी है जिससे बहुत सुन्दर बॉइस निकल यह आप देख सकते हैं दोस्तों इनके स्टॉल पर आपको बहुत अच्छी और यूनीक चीज़े मिल जाएंगे अगर आप एक आज आइटम भी लेकर जाते हैं अपने होम डेकॉर के लिए तो बात मानिए यकीन मानिए कि आपके घर में बहुत सुन्दर चारचांद लग जाएगा दोस्तों तो आप इनके स्टॉल पर आएं और इस तरीके के खूबसरा डेकॉरेटिव और जो साउंड वाल प्रोड्यूसिंग माटीरियल से उनको लेकर अपने घर पे जरूर जाए तो बहुत सुन्दर यूनीक जो आइटम से आप मुझे देख रहे हैं तो पहले ज़रा बात कर ले हालू माम आप जी तो विजे जी आप ये बताइए कि आपके पास स्टॉल पर क्या कुछ चीज है अवालेबल हैं ये बुडे ने लेंप स्टेंड स्टूल टेविल ये सारी चीज़े हैं तो इस तरीके के जो डेकुरेटिव जो स्टांड्स आप दिख रहे हैं इनकी क्या प्राइस होगी ये 4,000 से लेके 9,000 तक क्या कौन सा वुड है ये आपके जर्नल हिंदी भी नहीं हो सकता कौन सी लकडी है मैं बताइए ये आपकी नीम आम आपके जामून साकू जैसे जो रेगुलर रमिक्स जो लकडियां होती हैं वो सारी चीज़ें जी जी बिलकुल तो आप देखिए कि इनके पास इस तरीके के आपको अलग-अलग लकडियों से बने हुआ आइटम्स दिख जाएंगे फिनीशिंग अच्छी है प्राइस 4,000 रुपे से 9,000 रुपे के रेंज में हैं तो अगर आप ऐसा कुछ सामान लेना चाहते हैं दोस्तो तो मैं के स्टॉल नमर 12 पे जरूर मैं आपको यहां पर स्टॉल्स दिखलाती चली जारी हूं कि कहां पर क्या चीज़े मिल रही हैं वेस्ट वंगॉल का आइटम है सारा जूट वर्क आपको देख जाएगा दन आफ्टर यहां पर आपको सिल्वर और जूर्मन जूलरी का कलेक्शन देख रहा है दोस्तों थो वो भी आपको देख जाएगा और आप थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो असाम का हैंडी क्राफ्ट है दन आफ्टर आपका यह भी आसाम बारपेला से आए हैं उनके जो हैंडी क्राफ्ट वाले आइटम्स हैं वो आपको देख रहे होंगे यहां पर डेकोरेशन भी बहुत अंदर सहारनपुर उत्तर प्रदेश का जो फार्नीचर है भदोही के कालीन हैं कारपेट्स हैं यह सारा समान आपको देख रहा होगा टरा कोटा पौर्टरी का स्टॉल आपको यहां पर देख रहा होगा जिसमें बहुत सुन्दर सुन्दर टरा कोटा के आइटम्स आपको देख रहे हैं friends, decorative items है, bird feeder है, lamps वगरा देख रहे हैं, उसके अलावा आपको यहाँ पे UP का stall है, furniture का जैसा हम आपको बतारी हैं, वो stalls है, थोड़ा हम उधर आगे बढ़ेंगे और वहाँ के stalls पर देखेंगे क्या कुछ है, यह एक stall मुझे बहुत सुन्दर लग रहा है दोस्तो जहाँ पे आप देख सकते हैं कि बुद्ध भागमान की statue है और वास है, जिसकी कीमत thousand rupees है, दन आफ्टर बाकी सारे furniture items हैं, कुछ यहाँ पे decorative items लगे हैं, camel लगा हुआ है, actually यह जो है दोस्तों यह collection सारे stalls वालों ने कुछ-कुछ items अपने यहाँ पे रखे हैं, आप यहाँ स सामान पसंद करके उस stall के number पे जा सकते हैं, वहाँ जा के जो है उस item को purchase कर सकते हैं, और आप देखिए कि कितना सुन्दर collection है, कितना सुन्दर नजारा है, यहाँ पे आपको सामने स्क्रीन पे हुनर हाट की भी चीज़े दिख जाएंगे, tea set रखा है, और कुछ tribal जो clothes होते ह वो भी यहाँ पे देखने हैं, और customer आपको देख जाएंगे यहाँ पे, आपको यहाँ पे एक stall देख जाएगा दोस्तों, जहाँ पे बहुत सुन्दर crockeries हैं, और जो material आप जिसको हम चीनी मिठी या फिर bone चाइना कहते हैं, उसका बनाया हुआ सामान आपको यहाँ पे द दिफ्यूजर आपको यहाँ पे बहुत सारे मिल जाएंगे, करिब करिब नहीं भी 200 से 500 के करीब अरोमा डिफ्यूजर आपको मिल रहे हैं, एक बड़ा सुन्दर stall दिख रहा जहाँ पे ऐसे रंग मिरंगे candles और यह बहुत सुन्दर कलरफूल च्छतरी आपको मिल जाएगी तो इस stall पे भी हम चलेंगे और देखेंगे क्या कुछ मिल रहा है Stall number 238 जहां पे बनारस के काफे कुछ चीज़ें मुझे देख रहे हैं तो पहले भाया से बात कर लें, हलो भाया आपका शुब नाम मेरा नम आरजू अंसारी है जी तो आरजू ये बताओ आप कि आपके stall पे क्या कुछ चीज़ें रखी है नमारे stall पे साड़ी है, सूट है, डुबटा है, हर वराइटी रखी है बनारस की तो जैसे मैं पूछूँ कि ये जो साड़ी है, मल्टी कलर, ग्रीन और थोड़ा मरून कोकोईश में इसका क्या प्राइज है इसका प्राइज आपको ये छे हजार की साड़ी है, ये पेवर बनारसी साड़ी है और बनारसी साड़ी ये 6,000 कीमत है, उसके अलावा आपने सूट पीसेज वगरा भी रखे है ये पंद्रा सो के अथारा सो के हर वराइटी की सूट है ये तो आपको बनारसी साड़ी पीछे दिखरी है, दूसरे नमबर पे उसकी क्या प्राइस है स्टॉल का नाम है अपलिक और जहे है, पुड़ी उडिसा से आए हैं तो पहले भाया सुन का नाम पुछने नमस्कार भाया आपको शिब नाम अनवर भाई आपके स्टॉल पे बहुत कुछ रंग बिरंगा खुबसूरत सामान देख रहा है मुझे तो क्या कुछ रखा है आपने? तो आप देखिए कि भाया के स्टॉल पे आपको बहुत ही कलरफूल बैग्स दिख रहे हैं यहां पर बहुत सुन्दर बहुत कुपसूरत लग रहा है क्या कीमत है इसकी? 750 रुपीज तो आप देखिए कि कितने सुन्दर इस तरीके के आप अज़स को संटर पीस यूज़ कर सकते हैं डेकोरेटिव आइटम यूज़ कर सकते हैं फिर इनके पास कैंडल्स हैं बहुत सुन्दर सुन्दर बैग्स हैं काफी कलरफूल तो अगर आप रंग बेरंगे और ऐसी खूबसूरत चीजों का शौक रखते हैं दोस्तों इनके स्टॉल पर आप जरूर आईए कैंडल्स अगर आप देखे हैं हलाकि दिवाली तो आप चली गई लेकिन उस लाइन से अगर आप देखे तो बहुत सारे कलरफूल खूबसूरत कैंडल्स आपको देख नमस्कार भाई आपका शुब नाम मुझमिल अली बहाई यह बताए कि आपने अपने स्टॉल पे क्या कुछ चीज़ें रखी हैं कौपर का है मेरे पास कौपर एंड बिरास है दोनों मिक्स है और मैटल्स का सब आइटम है मेरे पास तो यह जो खूबसूरत बॉटल्स मैं देख रही हूं काफी खूबसूरत चीज़े और एक बहुत सुन्दर डेकुरेटिव दिख रहा है मुझे कस्टमाइजेशन का क्या प्राइस बिल्कु कस्टमाइज का भी मैं वही रेट है हम कस्टमर के फोटू बगरा सब लगाते हैं जो कस्टमर मांगते और उनका ल प्राइस को गिफ्ट कर सकते हैं उसकी भी सेम प्राइस है और एक पिकॉक का बहुत सुन्दर भाया डेकुरेटिव आइटम लगा इसकी क्या प्राइस है अगर इस टॉल पे आते हैं तो आपको बेहत खूबसूरत बॉटल्स के सांथ साथ कुछ यूनिक डेकॉरेटिव आइटम में मिल जाएंगे जिनकों कि आप अपने ड्रॉइंग रूम या घर में अगर लगाते हैं तो बहुत ही खूबसूरत अट्राक्शन का पीस बन जाएगा एक पिचर भाया हमें यहां पर दिखला रहे हैं क्या प्राइस अच्छा होता है कॉपर के बरतनों में पानी रखके तो इस हिसाब से आपको ऐसे पिचर भी यहां पर दिख जाएंगे कुछ कॉपर के खूबसूरत सिपर्स भी आपको दिख रहे हैं तो आप स्टॉल नंबर 234 पे जरूर आईए कारपेट के स्टॉल आपको यहां पर दिख जाएगी एक पांडा का भी खूबसूरत सा कारपेट यहां आपको दोर्मेंट दिख रहे हैं सॉरी फ्रेंट्स और एक कारप्रिंट का दोर्मेंट है फिर कुछ यहां पर कालीन है डेकॉरेटिव आइटम्स है दोस्तों होनर हा यहां पर यूनीक मुझे अच्छे लगें दन आफ्टर अगर आप देखें तो स्टॉल्स क्यूंकि बहुत अलग अलग स्टेट से आए हुए हैं यह 100% जो है आपको ब्लॉक प्रिंट के ओपर जो का जो रग सेट होता है बैटशीट सेट होता है वो आपको देख जाएगा बनारस के भी बहुत सारे लोग है बनारसी सूट पीसेज आप देख लीजे या फिर सारिया उनकी कोई कमी नहीं हुनरहाट के अंदर और टेक्स्टाइल का जो आपका काम है वहां काम दर स्पेंगौल का वहां की भी चीज़ें हैं तो कुल मिलागर बहुत अच्छा आयोज के लिए आने वाले हैं कुमार सानू, सुरेश वाडेकर, अलकायागनिक, अलताफ राजा, पंकजुधास, दिलबाग सिंग, तो आप देखें कि डेट्स भी यहां लिखी हैं चौधा को कुमार सानू आएंगे, फिर पंदरा को सुरेश वाडेकर, फिर आपका सोलह को अलता कारिकरम का जो समय है, वो 6 से रातरी 10 बजे तक का है, और अड्रिस भी मैं आपको यहां पे साफ तौर पर देखला दे रही हूँ, आवस्चिल पुराम के नजदिक अमर शहीत पत और जो आप गूगल लोकेशन के थूरू भी आ सकते हैं, तो देखें फ्रेंड्स की यहां पे बहुत सुंदर रंगा-रंग सांस्कृतिक कारिकरम जो है, उसकी भी अज़लकियां आपको शाम के वक्त दिख जाएंगी, तो उकुल मिला कर मेरा ये कहना है कि आप जो हैं, हुनर हाट में जरूर आएं, बहुत सारे स्टॉल्स हैं, समय लेकर आएं, दो धाई घंटे कह अगर आप खरीदारी के शौकीन हैं, तो बिलकुल आप यहां आ सकते हैं, महिलाएं खास दौर पर यहां आएं, काफी कुछ उनको मिल जाएगा अपने हिसाब से, 12 नवंबर से लेकर 21 नवंबर तक चलने वाला है, आपका यह हुनर हाट का मेला, आपके अनुरोत पर मैं य परिवार के साथ साथ तहांत यानी वीकेंड पे आपको आएगा बहुत जाड़ा मजा, तो आप जरूर आएं, हुनर हाट में लुद्फ फुठाएं, खरीदारी का, खान पान का, लोग कला का, कल्चर का, सांस्कृतिक महत्र का, और देखें मेरे साथ मैं आपको 130 डिग्री नजारा दिखाने की कोशिश कर रही हूं, कितना खूबसूरत नजारा है, फैमिलीज आपको दिख जाएंगी, बच्चे हैं, परिवार हैं, दोस्त हैं, तो आप जरूर हुनर हाट के अंदर आएं दोस्तों, और यहां पे इंजॉय करिए, और सांस्कृतिक कारिम करम के भी आपको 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 आपक